हेलो विद्यार्थियों, LV Classes के इस न्यू लाइव स्ट्रीम में आप सभी का स्वागत है। तो वैद्युत धारा के इस लेक्चर में अब आप यहाँ पर पढ़ेंगे वैद्युत सेलों के संयोजन के बारे में। आप वैद्युत सेलों का संयोजन बोल सकते हैं या फिर आप बोल सकते हैं यहाँ पर सेलों का संयोग, सेलों का संयोग, चाहे तो आप इसे संयोजन बोल सकते हैं या फिर आप यहाँ पर शब्द यूज कर सकते हैं संयोग। महत्वपूर्ण टॉपिक है और यहाँ पर याद रखिएगा, इस टॉपिक को समझने के लिए आपको यहाँ पर इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना होगा, क्योंकि ये टॉपिक आपका थोड़ा सा बड़ा है और यहाँ पर जो है सिंपल बहुत है, लेकिन आपको यहाँ पर अगर समझना है इसे तो पूरा वीडियो लास्ट तक देखना होगा। तो सभी लोग यहाँ पर लास्ट तक बने रहिएगा। इसके अलावा आप लोग कमेंट पर ज़्यादा ध्यान मत दीजिएगा, यहाँ पर जो बताया जा रहा है उस पर ध्यान दीजिए। कोई चीज़ नहीं समझ में आ रही है तो आप यहाँ पर जो है वीडियो को दोबारा से बैक करके भी देख सकते हैं। तो यहाँ पर बात हुई है सेलों के संयोग की, यानी कि सेलों के संयोजन की। तो यहाँ पर आप सभी लोग जानते हैं कि जो सेल होता है, ये सेल जो होता है ये वैद्युत धारा का एक स्रोत होता है। सेल जो है ये वैद्युत धारा का एक स्रोत होता है, यानी कि सेल से हमें वैद्युत धारा प्राप्त होती है। लेकिन आप सभी लोग जानते हैं कि एक सेल से जो है प्रबल वैद्युत धारा प्राप्त नहीं की जा सकती है। एक सेल से जो है प्रबल वैद्युत धारा यहाँ पर प्राप्त नहीं की जा सकती है। सेल जो होता है ये वैद्युत धारा का स्रोत होता है, यानी कि सेल से आपको वैद्युत धारा मिलती है, ये आप लोग जानते हैं। लेकिन एक सेल से जो है प्रबल विद्युत धारा प्राप्त नहीं की जा सकती है। तो इसके लिए जो है यहाँ पर एक या यानी कि दो या फिर दो से अधिक, दो या फिर दो से अधिक जो है सेलों को जोड़ना पड़ता है। तो यहाँ पर जब हम लोग सेलों को जोड़ते हैं तो उससे ही बोला जाता है सेलों का संयोग, क्योंकि एक सेल से जो है प्रबल विद्युत धारा प्राप्त नहीं की जा सकती है। प्रबल विद्युत धारा प्राप्त करने के लिए यहाँ पर दो या फिर दो से अधिक सेलों को जो है हमेशा संयोजित करना पड़ता है, यानी कि जोड़ना पड़ता है। और यहाँ पर जो सेलों का संयोग होता है, यानी कि जो सेलों का संयोजन होता है, इससे हम लोग बोलते हैं बैटरी। ये आप लोग नाम आप लोगों ने यहाँ पर सुना होगा, बैटरी। तो यहाँ पर ये शब्द आपका कहाँ से यूज हुआ है? इन सेलों के संयोजन से, यानी कि जब कई सेलों को आपस में जोड़ा जाता है तो इससे हम लोग बोलते हैं बैटरी। अब यहाँ पर सेलों का जो संयोजन है, यानी कि जो आपको दो या दो से अधिक सेलों को जोड़ना है, उन्हें जोड़ने के तीन अलग-अलग तरीके हैं, यानी कि सेलों को आप तीन प्रकार से जोड़ सकते हैं। पहला आप लोग याद रखिएगा श्रेणी क्रम, सेलों को आप जो है श्रेणी क्रम में जोड़ सकते हैं। दूसरा यहाँ पर है समांतर क्रम, समांतर क्रम में आप जोड़ सकते हैं। इसके अलावा तीसरा होता है मिश्रित क्रम, मिश्रित क्रम। तो यहाँ पर आप सेलों को जो है तीन अलग-अलग तरीकों से जोड़ सकते हैं। पहला आपको बताया गया श्रेणी क्रम, दूसरा आपको बताया गया समांतर क्रम, तीसरा बताया गया मिश्रित क्रम। मिश्रित का मतलब क्या है, ध्यान दीजिए, मिश्रित का मतलब यहाँ पर आपको श्रेणी और इसके अलावा समांतर दोनों साथ में यूज करना है। इसके पहले आपने श्रेणी पढ़ा, फिर समांतर पढ़ा, तो मिश्रित क्या होगा, मिश्रित में आपको यहाँ पर श्रेणी और समांतर ये दोनों एक साथ यूज करने होंगे, यानी कि वहां पर सेलों को आपको श्रेणी क्रम में भी जोड़ना होगा और समांतर क्रम में भी जोड़ना होगा। तो यहाँ पर ये दोनों एक साथ यूज किए जाते हैं, इसलिए हम लोग इसे बोलते हैं मिश्रित क्रम। तो यहाँ पर सेलों को जो है कितने प्रकार से जोड़ा जा सकता है, तीन प्रकार से। तो यहाँ पर आपको समझने वाली बातें क्या हैं, सबसे पहला पॉइंट आपको क्या बताया गया, सेल जो है आपका वैद्युत धारा का स्रोत होता है, यानी कि सेल से आपको वैद्युत धारा मिलती है, लेकिन प्रबल विद्युत धारा एक सेल से आप प्राप्त नहीं कर सकते हैं, इसलिए यहाँ पर प्रबल विद्युत धारा के लिए कई सेलों को आपस में जोड़ना पड़ता है। और यहाँ पर जो सेलों का संयोजन होता है उसे बैटरी बोला जाता है। और यहाँ पर सेलों के संयोजन को तीन प्रकार से किया जा सकता है, यानी कि सेलों को तीन प्रकार से संयोजित किया जा सकता है, श्रेणी क्रम, समांतर क्रम और इसके अलावा मिश्रित क्रम। तो ये सभी पॉइंट आपको यहाँ पर इसी लेक्चर में बताए जाएंगे। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए, आप यहाँ पर बता सकते हैं कि वैद्युत सेलों, वैद्युत सेलों के संयोजन को, वैद्युत सेलों के संयोजन को बैटरी कहते हैं। ये आप लोग याद रखिएगा कि वैद्युत सेलों के संयोजन को क्या बोला जाता है, बैटरी बोला जाता है। इसके अलावा आपको बताया गया है यहाँ पर कि जो सेल हैं उन्हें आप तीन प्रकार से संयोजित कर सकते हैं। तो आप बता सकते हैं यहाँ पर कि वैद्युत सेलों को, वैद्युत सेलों को तीन प्रकार से संयोजित किया जा सकता है, तीन प्रकार से संयोजित किया जा सकता है। तो यहाँ पर जो है वैद्युत सेलों के संयोजन को बैटरी कहते हैं और वैद्युत सेलों को जो है तीन प्रकार से संयोजित यानी कि तीन प्रकार से जोड़ा जा सकता है। और इसमें पहला आप यहाँ पर पढ़ेंगे श्रेणी क्रम, यानी कि यहाँ पर जो है सेलों को श्रेणी क्रम में किस प्रकार से जोड़ा जाता है। इसके लिए आप पहले एक फिगर ध्यान दीजिए तो आप बहुत ही आसानी से इसे समझ लेंगे। जैसे कि यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये एक परिपथ इस प्रकार से बनाया गया है। इसमें आपको सेलों को संयोजित करना है। देखिए एक सेल आपका यहाँ पर लगा है, सेल में दो प्लेटें होंगी, एक बड़ी होती है एक छोटी। बड़ी वाली प्लेट प्लस और छोटी वाली माइनस होती है। एक सेल यहाँ पर जुड़ा हुआ है, इसी तरीके से सेल यहाँ पर जुड़ा हुआ है, ये हो जाएगा। इसके अलावा इस सेल का आंतरिक प्रतिरोध आप यहाँ पर प्रदर्शित कर दीजिए इस तरीके से। यहाँ पर इसका आंतरिक प्रतिरोध हो जाएगा और फिर यहाँ पर इसे आप प्रदर्शित कर दीजिए इस तरीके से। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसमें जो है इस तरीके से सेल जोड़े गए हैं। मान लीजिए यहाँ पर जो पहला सेल है इसका विद्युत वाहक बल ई, दूसरे का ई और तीसरे का विद्युत वाहक बल ई है। यहाँ पर इसका आंतरिक प्रतिरोध आर, स्मॉल आर और ये हो जाएगा स्मॉल आर, इस तरीके से। इसके अलावा इस परिपथ में यहाँ पर जुड़ा हुआ है आपका बाह्य प्रतिरोध कैपिटल आर और यहाँ पर एक कुंजी लगी हुई है। इस प्रकार से ध्यान दीजिए, यहाँ पर जो ये परिपथ तैयार किया गया है इसमें अब ध्यान दीजिए, ये आपका प्लस होता है, ये आपका माइनस होता है। इसी क्रम में यहाँ पर जो है इन्हें जोड़ा गया है। इसके लिए सबसे पहले ध्यान दीजिए, इसी तरह से यहाँ पर ये प्लस, ये माइनस, ये प्लस और ये माइनस। और आप सभी को बताया गया कि जो धारा प्रवाहित होती है वो हमेशा प्लस वाले सिरे से, यानी कि इधर से धारा प्रवाहित होगी, इस तरीके से यहाँ पर जो है इसमें धारा प्रवाहित होगी, इससे आप मान सकते हैं आई से। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसमें यहाँ पर ये डॉट डॉट लगा दिया गया। डॉट डॉट का मतलब यहाँ पर जो है ये एक से अधिक या फिर बोल सकते हैं दो तीन चार पाँच, आप चाहे जितने भी सेल यहाँ पर जो है संबंधित कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप सेलों की संख्या मान सकते हैं कितनी है, एन है। यहाँ पर जो है एन सेलों को संयोजित कर दिया गया है। इस प्रकार से ये आपके सेल दिए गए हैं, इन सभी के विद्युत वाहक बल आपको पता है, आंतरिक प्रतिरोध आपको पता है। इस प्रकार से इसमें एन सेल जो है जोड़े गए हैं। अब श्रेणी क्रम में सेलों को जोड़ा कैसे गया है, ये आपके लिए मुख्य पॉइंट है। देखिए जैसे आपको बताया गया कि सेल में दो प्लेटें होती हैं, एक प्लस और एक माइनस। फिर आपका ये दूसरा सेल था, इसमें ये प्लस फिर ये माइनस, फिर तीसरा सेल था प्लस माइनस, इस तरीके से था। तो देखिए यहाँ पर जो पहला सेल है इसके ऋण ध्रुव को हम लोग दूसरे वाले के धन ध्रुव से जोड़ते हैं। देखिए ये पहला सेल था, इसका जो ऋण ध्रुव है इसको हम लोग दूसरे सेल के धन ध्रुव से जोड़ रहे हैं इस तरीके से। फिर इसके बाद देखिए दूसरे वाले का जो ऋण ध्रुव है उसे हम लोग अगले वाले के धन ध्रुव से जोड़ेंगे। इसी तरह यहाँ पर जो भी सेल है उसके ऋण ध्रुव को अगले वाले सेल के धन ध्रुव से जोड़ा जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका ये ऋण ध्रुव ये धन से जुड़ा है, फिर ये ऋण ध्रुव धन से जुड़ा है। इस तरीके यहाँ पर श्रेणी क्रम में पहले सेल के ऋण ध्रुव को हम लोग दूसरे सेल के धन ध्रुव से जोड़ते हैं और फिर दूसरे सेल के धन ध्रुव को ऋण ध्रुव को जो है हम लोग तीसरे सेल के धन ध्रुव से जोड़ते हैं। ये क्रम याद रखिएगा। तो ये आपका कौन सा क्रम होता है, श्रेणी क्रम होता है। ये श्रेणी क्रम की पहचान है। श्रेणी क्रम में पहले सेल के माइनस वाले सिरे को हम लोग दूसरे सेल के धन वाले सिरे से जोड़ते हैं, फिर इसी प्रकार से इसके माइनस वाले सिरे को अगले वाले सेल के धन सिरे से जोड़ते हैं। इस तरीके से यहाँ पर श्रेणी क्रम में जो है इन्हें संबंधित किया जाएगा। तो ये पॉइंट आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद रखिएगा। अब ध्यान दीजिए इसमें क्या बताया गया कि इसमें कितनी सेलें जोड़ी गई हैं, मान लीजिए एन सेलें जोड़ी गई हैं। तो आप यहाँ पर जो है इसमें लिख सकते हैं कि माना माना एन सेलें श्रेणी क्रम में, एन सेलें श्रेणी क्रम में, श्रेणी क्रम में जुड़ी हैं जिनमें प्रत्येक का विद्युत वाहक बल, जिनमें प्रत्येक सेल का विद्युत वाहक बल, विद्युत वाहक बल ई तथा आंतरिक प्रतिरोध, आंतरिक प्रतिरोध स्मॉल आर है। इतना मान लिया गया है इस परिपथ के अनुसार। कितनी सेलें जुड़ी हैं, एन सेलें जुड़ी गई। यहाँ पर जो टॉपिक लिखे गए हैं वो इसी परिपथ में जो दिया गया वही लिखा गया है, बस कुछ भी अलग से आपको याद करने की जरूरत नहीं है। जो भी आप फिगर बनाएंगे बस उसी के अनुसार यहाँ पर ये दो लाइन बताई गई है। देखिए सबसे पहले क्या बताया गया कि माना एन सेलें जो है यहाँ पर श्रेणी क्रम में जोड़ी गई हैं, ये हो गया। इन जिनमें से प्रत्येक का, प्रत्येक सेल का जो है विद्युत वाहक बल कितना है ई, और आंतरिक प्रतिरोध कितना है स्मॉल आर है। इतना आपको यहाँ पर बता दिया गया है। अब यहाँ पर जो है इस पूरे परिपथ में ध्यान दीजिए, जितने भी सेल लगे हैं इन सभी का हम लोग कुल विद्युत वाहक बल ज्ञात करेंगे। तो आप लिख सकते हैं यहाँ पर परिपथ में, परिपथ में प्रयुक्त सेलों का कुल विद्युत वाहक बल, कुल विद्युत वाहक बल इस प्रकार से। तो यहाँ पर लिखा गया परिपथ में प्रयुक्त सेलों का कुल विद्युत वाहक बल। अब यहाँ पर देखिए ये सभी सेल आपके श्रेणी क्रम में जोड़े गए हैं, तो यहाँ पर जो भी धारा आएगी, देखिए जैसे इससे धारा आएगी तो यही धारा इस वाले सेल से होते हुए आगे आएगी, फिर इस वाले सेल से होते हुए आगे आएगी। यानी कि यहाँ पर जो है अगर आप इनका कुल विद्युत वाहक बल ज्ञात करेंगे तो कितने सेल हैं, एन। एक सेल का विद्युत वाहक बल कितना है, ई, तो ये हो जाएगा एन ई। ये यहाँ पर जो है परिपथ में प्रयुक्त सेलों का कुल विद्युत वाहक बल हो जाएगा। ये आप लोग याद रखिएगा, परिपथ में प्रयुक्त जो है सेलों का कुल विद्युत वाहक बल। अब इसके बाद हम लोग यहाँ पर सेलों का कुल आंतरिक प्रतिरोध ज्ञात करेंगे। तो अब ध्यान दीजिए, सेलों का कुल आंतरिक प्रतिरोध, कुल आंतरिक प्रतिरोध। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, आपको सेलों का जो है कुल आंतरिक प्रतिरोध ज्ञात करना है और आपको प्रतिरोधों का संयोजन बताया गया है। तो यहाँ पर देखिए ये जो सेल हैं वो श्रेणी क्रम में जुड़े हैं, तो इनके प्रतिरोध भी किस क्रम में है, श्रेणी क्रम में है। और श्रेणी क्रम में प्रतिरोध का फार्मूला आपको ये बताया गया है, आर बराबर R one R two R three. ये आपको श्रेणी क्रम में प्रतिरोधों को जोड़ने का फार्मूला बताया गया था, तो इसी सूत्र का यहाँ पर हम लोग यूज करेंगे। तो उसी क्रम में ध्यान दीजिए आर आर सभी के मान यहाँ पर कितने दिए गए हैं, आर। तो यहाँ पर जब जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा R plus R plus R plus dot dot यहाँ पर जो है एन बार आपको यहाँ पर इसे जोड़ना है। यहाँ पर जो है इसे आप कितनी बार जोड़ेंगे, एन टर्म्स, यानी कि एन बार आपको यहाँ पर इसे जोड़ देना है आर को, क्योंकि ये श्रेणी क्रम में जुड़े हैं। इसका मतलब ध्यान दीजिए यहाँ पर प्रतिरोध कितना आएगा। देखिए जैसे कि मान लीजिए कहीं पर ये लिखा है x plus x plus x, तो इससे आप जोड़ते हैं तो कैसे लिखते हैं, देखिए कितनी बार लिखा गया, एक दो तीन, तीन बार लिखा गया तो आप कितना लिख देते हैं, थ्री एक्स। मान लीजिए यही यहाँ पर ये ऐसे लिखा होता एक दो तीन चार पाँच, कितनी बार लिखा है, पांच बार लिखा गया, तो सीधे सीधे कितना हो जाता जोड़ के फाइव एक्स। उसी प्रकार से यहाँ पर ये आर जो है कितनी बार लिखा गया है, एन टर्म्स, यानी कि एन बार लिखा गया है, एन बार जोड़ा गया है, तो इसका मतलब इसका मान कितना आ जाएगा, एन आर। ये पॉइंट आपको समझना है। जैसे कि यहाँ पर एक्स को हम लोग पांच बार जोड़ते हैं तो यहाँ पर कितना आता है, फाइव एक्स। उसी प्रकार से अगर इसको हम लोग एन बार जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, एन आर आ जाएगा। इस तरीके से आपको यहाँ पर इसे जोड़ देना है। तो ये यहाँ पर आपको परिपथ का आंतरिक प्रतिरोध मिल गया। अब हम लोग परिपथ का कुल प्रतिरोध ज्ञात करेंगे। तो अब आप यहाँ पर लिख सकते हैं परिपथ का, परिपथ का कुल प्रतिरोध, कुल प्रतिरोध। तो कुल प्रतिरोध ज्ञात करने के लिए ध्यान दीजिए, ये हम लोगों ने ज्ञात किया है यहाँ पर आंतरिक प्रतिरोध। इसके अलावा इस परिपथ में बाह्य प्रतिरोध क्या था आपका, कैपिटल आर था। तो जब आप इस परिपथ का कुल प्रतिरोध ज्ञात करेंगे तो आंतरिक प्रतिरोध प्लस बाह्य प्रतिरोध, ये यहाँ पर जो है आपका कुल प्रतिरोध आ जाएगा पूरे परिपथ का। अब हम लोग इस परिपथ में प्रवाहित धारा ज्ञात करेंगे, तो इसके लिए सूत्र ध्यान दीजिए। अब आप लिख सकते हैं, अतः परिपथ में प्रवाहित धारा, प्रवाहित धारा बराबर फॉर्मूला होता है कुल विद्युत वाहक बल, कुल विद्युत वाहक बल, देखिए शॉर्ट में ऐसे लिखा जाता है विद्युत वाहक बल, इस प्रकार से हो जाएगा कुल विद्युत वाहक बल और बट्टे, बट्टे में होता है कुल प्रतिरोध, यहाँ पर हो जाएगा कुल प्रतिरोध। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर जो है अगर हम लोग परिपथ में प्रवाहित धारा की बात करें तो ये हो जाएगी आई बराबर कुल विद्युत वाहक बल, ध्यान दीजिए ये ज्ञात किया गया था, यहाँ पर हो जाएगा एन ई, इसके अलावा ध्यान दीजिए बट्टे यहाँ पर देखिए कुल प्रतिरोध, कुल प्रतिरोध ये ज्ञात किया गया है यानी कि एन आर प्लस आर। तो ये यहाँ पर जो है परिपथ में प्रवाहित कुल धारा का मान आ गया है, यहाँ पर ये आपको फार्मूला मिल गया। अब आपको चेक करना है कि यहाँ पर जो आपने संयोजन तैयार किया है श्रेणी क्रम में जोड़कर, उससे आपको प्रबल धारा मिलेगी कि नहीं, क्योंकि आपको क्या बताया गया था कि एक सेल से आपको प्रबल धारा नहीं मिलती है, प्रबल धारा लेने के लिए जो है वहाँ पर कई सेलों को जोड़ना पड़ता है। तो अब आपको ये चेक करना है कि जो आपने संयोजन किया है यहाँ पर, इसमें आपको प्रबल धारा मिलेगी या नहीं। तो इसकी कुछ कंडीशंस हैं अलग-अलग, इसके लिए ध्यान दीजिए जो यहाँ पर ये आया है इसके द्वारा आप समझिए। सबसे पहले कंडीशन में ध्यान दीजिए यहाँ पर केस फर्स्ट, यदि N R is less than capital R, तो अब देखिए यहाँ पर जो एन आर है, एन आर क्या है, ये आपका जो है यहाँ पर आंतरिक प्रतिरोध है, उस परिपथ में जो सेल लगे हैं उन सभी का कुल आंतरिक प्रतिरोध है, और ये क्या है कैपिटल आर आपका बाह्य प्रतिरोध है। अगर सेलों का आंतरिक प्रतिरोध इस बाह्य प्रतिरोध की तुलना में कम है तो यहाँ पर ये जो दिया गया है एन आर प्लस आर, लगभग ध्यान दीजिए यहाँ पर क्या बताया गया कि ये एन आर जो है इस आर की तुलना में कम है, बहुत कम है, यानी कि इसे आप नगण्य मान लीजिए। अगर आप इसे नगण्य मान के चलेंगे और इस बाह्य प्रतिरोध में इसे जोड़ेंगे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यानी कि यहाँ पर इसका मान कितना आएगा आर, यानी कि यहाँ पर ये माना गया है कि ये जो सेल का आंतरिक प्रतिरोध एन आर है ये बहुत कम है किसकी तुलना में, इस बाह्य प्रतिरोध की तुलना में। तो यहाँ पर जब इन दोनों को आप ऐड करेंगे तो इसका मान लगभग जो है वो कैपिटल आर के बराबर आ जाएगा। तो इसका मतलब ध्यान दीजिए, तो अब आप यहाँ पर लिख सकते हैं अतः धारा, तो अगर अब धारा आप ज्ञात करते हैं तो ध्यान दीजिए यहाँ पर हो जाएगा आई बराबर एन ई बट्टे यहाँ पर ध्यान दीजिए एन आर प्लस आर, जब ये करेंगे तो लगभग कितना आ जाएगा आर, इस तरीके से आया। इसका मतलब ध्यान दीजिए, इसका मतलब ये है एन गुणे ई बट्टे आर. एन गुणे ई बट्टे आर का मतलब क्या है, इसका मतलब ध्यान दीजिए एन गुणे ई बट्टे आर का मतलब एक सेल से प्राप्त धारा। ई क्या है, एक सेल का विद्युत वाहक बल, आर क्या है, एक सेल का आंतरिक प्रतिरोध। तो इसका मतलब एन गुणे एक सेल से, एक सेल से प्राप्त धारा। तो यहां पर एन गुणे एक सेल से प्राप्त धारा। अब इसमें आप ध्यान दीजिए, यहां पर आपने कितने सेल जोड़े हैं, एन, और ई बट्टे क्या आर क्या है आपका, एक सेल से प्रवाहित धारा। तो जितने जोड़ेंगे उतने गुना आपको धारा यहां पर मिल जाएगी। ध्यान दीजिए आई बराबर कितना आया है, एन गुणे ई बटे आर. आपने एक सेल की धारा ये हो गई गुणे एन, अगर चार जोड़ेंगे तो चार गुना हो जाएगी धारा, इसके अलावा पांच जोड़ेंगे तो पांच गुना हो जाएगी धारा। यानी कि आपका ये जो संयोजन है वो लाभप्रद है। आप बता सकते हैं कि यह संयोजन, यह संयोजन लाभप्रद है, संयोजन लाभप्रद है। यानी कि यहाँ पर जो है इससे आपको प्रबल धारा मिल जाएगी। आप जितने सेल जोड़ेंगे इस क्रम में यहाँ पर उसमें जो है उतने गुना आपको धारा यहाँ पर मिल जाएगी। इसीलिए लिखा गया है एन गुणे एक सेल से प्राप्त धारा, जितने सेल होंगे उतने गुना यहाँ पर धारा मिल जाएगी। तो ये संयोजन आपका यहाँ पर लाभप्रद होगा। अब इसी में दूसरा केस ध्यान दीजिए आप, केस नंबर टू, यहां पर ध्यान दीजिए केस नंबर टू में यदि N R is greater than capital R, तो अब यहां पर ध्यान दीजिए, अब की बार क्या है, यहां पर बताया गया था कि जो सेलों का आंतरिक प्रतिरोध था वो बाह्य प्रतिरोध की तुलना में बहुत कम था, तो आपको ऐसा यहां पर मिला। लेकिन अगर मान लीजिए कि आंतरिक प्रतिरोध इस बाह्य प्रतिरोध की तुलना में अधिक होता, अगर सेलों का कुल आंतरिक प्रतिरोध इस बाह्य प्रतिरोध की तुलना में अधिक है, तो यहां पर जो ये था N R plus R, N R plus R, फिर ये लगभग किसके बराबर होगा, ये आपका बराबर होगा एन आर के, क्योंकि अब की बार इसका मान जो है वो अधिकतम है और यहाँ पर जो आपका प्रतिरोध है वो कम है। इसे आप दूसरे प्रकार से भी लिख सकते हैं, ऐसा लिख सकते हैं R is less than N R करके, यानी कि जो बाह्य प्रतिरोध है आपका ये इस सेलों के आंतरिक प्रतिरोध की तुलना में बहुत कम है। अगर ये आपका बहुत कम है, लगभग नगण्य है, तो इसमें अगर आप ऐड भी करेंगे तब भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये इतना आया। तो यहाँ पर अब अगर आप धारा ज्ञात करेंगे तो आई बराबर ध्यान दीजिए कितना था फार्मूले में, एन ई, यहाँ पर हो जाएगा एन ई बट्टे में कितना आएगा, एन आर, ये यहाँ पर इतना हो जाएगा क्योंकि एन आर प्लस आर किसके बराबर है, एन आर के। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए क्या होगा, एन से एन कट जाएगा, तो इसका मतलब कितना आया, ई बट्टे आर, और ई बट्टे आर का मतलब क्या होता है, एक सेल से प्राप्त धारा। यहाँ पर आप लिख सकते हैं एक सेल से प्राप्त धारा। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये संयोजन आपका लाभप्रद नहीं होगा, ये संयोजन आपका व्यर्थ है। क्यों? क्योंकि ध्यान दीजिए अगर यहाँ पर आंतरिक प्रतिरोध सेल का अधिक हो गया बाह्य प्रतिरोध की तुलना में, तो ध्यान दीजिए यहाँ पर जो धारा आपको प्रभाव प्राप्त हो रही है वो कितनी हो रही है, ई बटे आर. ई बटे आर का मतलब केवल एक सेल के बराबर, यानी कि आप चाहे जितने सेल जोड़ दें इस कंडीशन में, लेकिन जो धारा मिलेगी आपको वो केवल एक सेल के बराबर ही मिलेगी। तो ये संयोजन आपका व्यर्थ है, ये कंडीशन याद रखिएगा। यहाँ पर अगर सेल का कुल आंतरिक प्रतिरोध बाह्य प्रतिरोध से ज्यादा हो गया तो इस स्थिति में आपका संयोजन बेकार है, फिर उस स्थिति में आपको केवल एक सेल के बराबर ही धारा मिलेगी। तो आप बता सकते हैं यहाँ पर कि यह संयोजन, यह संयोजन लाभप्रद नहीं है, या फिर बोल सकते हैं व्यर्थ है। यह संयोजन लाभप्रद नहीं है, या फिर आप बता सकते हैं कि यह संयोजन व्यर्थ है। तो ये कंडीशन याद रखिएगा यहाँ पर कि अगर आंतरिक प्रतिरोध ये बाह्य प्रतिरोध से अधिक है तो उस स्थिति में केवल आपको एक सेल के बराबर ही यहाँ पर धारा प्राप्त होगी। लेकिन अगर आंतरिक प्रतिरोध सेल का बाह्य प्रतिरोध की तुलना में कम है तो उस स्थिति में फिर आपको यहाँ पर जो है एन गुणे एक सेल से प्राप्त धारा, यानी कि जितने सेल आप जोड़ेंगे उतने गुना आपको धारा यहाँ पर मिल जाएगी। तो ये कंडीशन आप लोग यहाँ पर जो है इसकी याद रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ये याद रखिएगा। तो अब इसके बाद देखिए, अब यहाँ पर देखिए अगला यानी कि समांतर क्रम। समांतर क्रम याद रखिएगा, समांतर क्रम या फिर इसे बोल सकते हैं आप पार्श्व क्रम, समांतर क्रम या फिर पार्श्व क्रम में। अब आपको यहाँ पर जो है सेलों को समांतर क्रम में यानी कि पार्श्व क्रम में जोड़ना है। इसके लिए पहले आप फिगर ध्यान दीजिए, तब आपको यहाँ पर ये टॉपिक आसानी से समझ में आ जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर जो है इसके लिए हम लोग एक परिपथ तैयार कर लेते हैं।
सबसे पहले आप यहाँ पर इसका परिपथ देख लीजिए किस प्रकार से आपको बनाना है समांतर क्रम का, क्योंकि अगर आप फिगर आसानी से बना लेंगे यहाँ पर तब आपको कोई समस्या नहीं होगी, और फिगर बनाने के बाद जो है यहाँ पर आपसे गलती नहीं होगी, आप सारे पॉइंट जो है यहाँ पर सही से लिख सकते हैं। इसलिए आपको फिगर पर जो है ज़्यादा फोकस करना है, यानी कि सभी फिगर जो है अच्छे से बनाना सीख लेना है ताकि कोई दिक्कत ना आए बाद में। तो सबसे पहले यहाँ पर जो हम लोग इन्हें समांतर क्रम में जोड़ने वाले हैं। चलिए ध्यान दीजिए, अब समांतर क्रम में जो है इन्हें जोड़ने के लिए आपको इसमें सेल जोड़ना है। अब तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, सबसे पहले सेल जोड़ने के लिए एक सेल आपका इस वाले परिपथ में जुड़ेगा, एक आपका यहाँ पर जुड़ेगा, एक सेल आपका इस परिपथ में जुड़ेगा, एक इस परिपथ में और फिर इस परिपथ में। अब इन सभी जगह पर हम लोग सेल जोड़ेंगे। देखिए जैसे कि यहाँ पर हो जाएगा, एक बड़ी प्लेट होती है, एक छोटी प्लेट, इसी प्रकार से यहाँ पर हो जाएगा। फिर एक सेल आपका यहाँ पर संबंधित हो जाएगा, एक सेल आपका यहाँ पर संबंधित कर दिया गया है। इस तरीके से यहाँ पर ये सेलों को संबंधित किया गया है। इसके अलावा ध्यान दीजिए, मान लीजिए सेल का आंतरिक प्रतिरोध इस प्रकार से यहाँ पर दिया गया है, ये यहाँ पर जो है सेल का आंतरिक प्रतिरोध हो जाएगा। इस तरीके से आप यहाँ पर जो है इसे प्रदर्शित कर दीजिए। इतना हो गया। अब की बार ध्यान दीजिए यहाँ पर, अब अगर आप ध्यान से देखेंगे यहाँ पर तो इसमें देखिए ये वाला आपका प्लस है, बड़ी प्लेट, यहाँ पर ये वाली जो है प्लस और ये वाली यहाँ पर माइनस होगी। अब की बार आपको क्या करना है, कैसे जोड़ना है समांतर क्रम में। देखिए समांतर क्रम में जोड़ने के लिए जितने भी सेल लगे हैं इन सभी के जो धन वाले सिरे हैं उन्हें हम लोग किसी एक बिंदु से जोड़ देंगे। इनके धन सिरों को जो हम लोग किसी एक बिंदु से संबंधित करेंगे।
इस तरीके से। यहाँ पर ध्यान दीजिए क्या किया गया, इनके सभी बड़े वाली जो प्लेटें हैं यानी कि जो धन सिरे हैं उनको हम लोगों ने केवल एक ही बिंदु से संबंधित कर दिया है। इसी तरीके से ध्यान दीजिए जो दूसरा यानी कि जो ऋण वाला सिरा होगा इन्हें हम लोग किसी दूसरे बिंदु से संबंधित कर देंगे। इस तरीके से यहाँ पर जो है आपको संबंधित करना है, ये हो जाएगा और फिर ये हो गया। इस तरीके से आपको यहाँ पर ध्यान दीजिए समांतर क्रम में आपको परिपथ को जोड़ना रहेगा। तो यहाँ पर जो है इनमें आप देख सकते हैं ये आपका प्लस, ये आपका minus, plus minus, plus minus, plus और माइनस, यानी कि सभी धन सिरों को जो हम लोगों ने किसी एक बिंदु से केवल जोड़ दिया है और इसके अलावा इसे जो है हम लोगों ने दूसरे बिंदु से जोड़ दिया है। इससे आप मान लीजिए बिंदु ए और इसे मान लीजिए बी। यहाँ पर जो है सेल का विद्युत वाहक बल हम लोग मान लेते हैं ई। यहाँ पर भी प्रत्येक सेल का जो विद्युत वाहक बल है उससे आप मान लीजिए ई से, ये हो जाएगा ई। यहाँ पर प्रत्येक सेल का विद्युत वाहक बल। इसके अलावा आंतरिक प्रतिरोध मान लीजिए आप आर है, इतना हो गया। ये यहाँ पर जो है आंतरिक प्रतिरोध हो जाएगा। इसके अलावा इस परिपथ में यहाँ पर एक बाह्य प्रतिरोध हम लोग प्रदर्शित करेंगे, तो यहाँ पर जो है बाह्य प्रतिरोध ये हो जाएगा कैपिटल आर। यहाँ पर ये कुंजी हो गई। इस तरीके से आपको ध्यान दीजिए समांतर क्रम में सेलों को संबंधित करना रहेगा, ये आप लोग याद रखिएगा। ध्यान दीजिए समांतर क्रम में, अभी श्रेणी क्रम में आपको क्या बताया गया था, श्रेणी क्रम में जो भी सेल होते हैं उसमें जो धन वाली प्लेट होती है और एक ऋण, दूसरे में भी धन ऋण, तीसरे में भी धन और ऋण, तो इसमें कैसे जोड़ते थे, इसकी ऋण प्लेट को हम लोग दूसरे वाले की धन प्लेट से जोड़ते थे, फिर दूसरे वाले की ऋण प्लेट को हम लोग अगले वाले की धन प्लेट से जोड़ते थे। ये आपका होता था श्रेणी क्रम। समांतर में क्या किया गया, सभी धन प्लेटों को जो हम लोगों ने एक बिंदु से जोड़ दिया और सभी ऋण प्लेटों को हम लोगों ने एक दूसरे बिंदु से जोड़ दिया। तो ये आपका कौन सा क्रम हो गया, ये आपका हो जाएगा यहाँ पर समांतर क्रम। इस तरीके से आपको समांतर क्रम में यहाँ पर इन्हें जोड़ना रहेगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, इसमें आप मान लीजिए, आप यहाँ पर इसमें लिखेंगे कि माना एन सेलें समांतर क्रम में जुड़ी हैं, समांतर क्रम में जुड़ी हैं जिनमें प्रत्येक सेल प्रत्येक सेल का विद्युत वाहक बल, प्रत्येक सेल का विद्युत वाहक बल कैपिटल ई तथा आंतरिक प्रतिरोध आंतरिक प्रतिरोध कैपिटल आर है। सॉरी, यहाँ पर आंतरिक प्रतिरोध यानी कि स्मॉल are आप लिखेंगे, बाह्य प्रतिरोध आपका कैपिटल आर होता है, तो यहाँ पर जो है स्मॉल are है। इतना आपको यहाँ पर लिखना है, ये जो लिखा गया है वो इसी फिगर के अनुसार यहाँ पर लिख दिया गया है। इसमें ई जो है यहाँ पर सभी सेलों का विद्युत वाहक बल है और स्मॉल are जो है आंतरिक प्रतिरोध है, और यहाँ पर एन सेलों को जो है वो संयोजित किया गया है यानी कि जोड़ा गया है। इस तरीके से आप यहाँ पर इसके बारे में बता सकते हैं। अब ध्यान दीजिए, सबसे पहले हम लोग इस पूरे परिपथ का विद्युत वाहक बल ज्ञात करेंगे जितने भी सेल इसमें जुड़े हुए हैं। तो अब आप यहाँ पर जो है इसमें लिखेंगे परिपथ में परिपथ में प्रयुक्त सेलों का विद्युत वाहक बल, सेलों का कुल विद्युत वाहक बल। अब की बार ध्यान दीजिए, पिछली बार जो है वहां पर सभी सेल आपके श्रेणी क्रम में जुड़े थे, इसलिए वहां पर उनका विद्युत वाहक बल जो था उन्हें जितने सेल थे उनको उतनी बार जोड़ दिया गया था। लेकिन यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर ये सभी समांतर क्रम में जुड़े हैं, इसलिए इनका जो कुल विद्युत वाहक बल होगा वो केवल कितना होगा, ई होगा। यहाँ पर याद रखिएगा ये सभी समांतर क्रम में जुड़े हैं, इनके एक सिरे को एक बिंदु से और ऋण सिरे को हम लोगों ने दूसरे बिंदु से कनेक्ट किया हुआ है। यहाँ पर ये समांतर क्रम में जुड़े हैं, इसलिए इनका जो कुल विद्युत वाहक बल होगा वो कितना होगा, केवल ई होगा। ये आप लोग याद रखिएगा। यहाँ पर इसके अलावा ध्यान दीजिए, आप यहाँ पर इसमें मान लीजिए कि माना सेलों का सेलों का कुल आंतरिक प्रतिरोध आंतरिक प्रतिरोध आर डैश है। इतना आपको मान लेना है यहाँ पर कि कुल आंतरिक प्रतिरोध क्या है, आर डैश है। तो ध्यान दीजिए अब की बार सभी यहाँ पर जो प्रतिरोध है वो समांतर क्रम में जुड़े हैं और समांतर क्रम में प्रतिरोध का फार्मूला आपने ये पढ़ा है, वन बाई आर बराबर one by R one, one by R two, one by R three, ये आप लोगों ने पहले से पढ़ा हुआ है। तो इसी फार्मूले का यहाँ पर हम लोग यूज करेंगे। तो ध्यान दीजिए कुल प्रतिरोध कितना माना गया है, आर डैश, तो ये हो जाएगा यहाँ पर वन बट्टे आर डैश बराबर ये आएगा वन बट्टे आर प्लस वन बट्टे आर, जितने भी सेल हैं उतनी बार आपको यहाँ पर जोड़ना है, one by R plus dot dot plus, ध्यान दीजिए कितनी सेलें थी, एन सेलें थी, ये पहले ही माना गया, तो इससे आपको एन बार जोड़ देना है यहाँ पर, यानी कि यहाँ पर हो जाएगा एन टर्म्स, यानी कि इससे आपको कितनी बार जोड़ देना है यहाँ पर, एन बार यहाँ पर जोड़ना है। तो जब इससे आप एन बार जोड़ेंगे तो ये आएगा वन बटे आर डैश बराबर, ध्यान दीजिए एन बार जोड़ रहे हैं, सभी के हर बराबर हैं, तो जब एन बार जोड़ेंगे तो ये आ जाएगा आपका एन बाई आर. इस तरीके से आपको यहाँ पर ये मान जो है इतना मिल जाएगा। जब इन्हें आप जोड़ देंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा एन बाई आर. अब इसके बाद देखिए यहाँ पर ये आया, ये मान जो है वन बाई आर डैश का है। अगर आप यहाँ से आर डैश ज्ञात करते हैं तो ये पलट जाएगा, यानी कि ये कितना हो जाएगा आर बाई एन, ऐसा आ जाएगा। तो ये यहाँ पर जो है ये आपको आंतरिक प्रतिरोध यहाँ पर मिल गया। अब आपको आंतरिक प्रतिरोध अगर मिल गया तो आप परिपथ का कुल प्रतिरोध ज्ञात कर सकते हैं। तो अब आप यहाँ पर लिखेंगे परिपथ का, परिपथ का कुल प्रतिरोध, परिपथ का कुल प्रतिरोध। अब परिपथ का कुल प्रतिरोध कैसे ज्ञात करेंगे, आंतरिक प्रतिरोध ये जो आपने ज्ञात किया है आर डैश और प्लस बाह्य प्रतिरोध कितना था कैपिटल आर, इन दोनों का आपको यहाँ पर योग कर देना है। जब इन्हें आप जोड़ेंगे तो ध्यान दीजिए कितना आएगा यहाँ पर, आर डैश का मान आपने ये ज्ञात किया है यानी कि आर बाई एन और प्लस आर, ये आपको यहाँ पर परिपथ का कुल प्रतिरोध मिल गया। अब यहाँ पर आपको ज्ञात करनी है धारा, तो अब आप लिखेंगे यहाँ पर अतः प्रवाहित धारा, प्रवाहित धारा। इसके लिए ध्यान दीजिए यहाँ पर जो आपको ये परिपथ दिया गया है इस सेल से धारा प्रवाहित होगी आपकी इस तरीके से, यहाँ से इधर से आएगी, यहाँ से धारा आएगी, यहाँ से आएगी और यहाँ से आएगी। ये सभी धाराएं जो है इस बिंदु पर मिलकर यहाँ से जो है इसे हम लोग मान लेते हैं ये धारा जो है आगे इसी प्रतिरोध से होके हुए आगे प्रवेश करेगी। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर आप लिखेंगे प्रवाहित धारा, बराबर हो जाएगा कुल विद्युत वाहक बल, कुल विद्युत वाहक बल और बट्टे में यहाँ पर हो जाएगा कुल प्रतिरोध, कुल प्रतिरोध। तो यहाँ पर कुल विद्युत वाहक बल जो है और बटे में कुल प्रतिरोध ये यहाँ पर प्रवाहित धारा के बराबर होगा। तो अब ध्यान दीजिए, जब यहाँ से आप मान ज्ञात करेंगे इसमें तो प्रवाहित धारा हो जाएगी आई बराबर कुल विद्युत वाहक बल। कुल विद्युत वाहक बल जो था वो कितना था, देखिए ई, ये आपका कुल विद्युत वाहक बल था, तो यहाँ पर कुल विद्युत वाहक बल आ जाएगा ई। इसके अलावा ध्यान दीजिए बट्टे, अब बट्टे में कितना आएगा, यहाँ पर देखिए ये आपका जो है यहाँ पर कुल प्रतिरोध है, यानी कि आर बट्टे एन प्लस कैपिटल आर, ये आपको यहाँ पर जो है फॉर्मूला मिल जाएगा। समांतर क्रम में जो है प्रवाहित धारा का मान, यानी कि जब समांतर क्रम में धारा जोड़ेंगे तो यहाँ पर जो है सेल जोड़ेंगे तो इस क्रम में आपको धारा प्राप्त होगी। अब आपको यहाँ पर भी चेक करना है कि ये जो संयोजन आपने प्राप्त किया है इसमें लाभ होगा आपको या नहीं होगा। चलिए इसके लिए ध्यान दीजिए, यहाँ पर भी आपको उसी प्रकार से अलग-अलग कंडीशंस लेनी है। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए केस फर्स्ट, यदि R by N, R by N ये क्या था आपका सेल का कुल आंतरिक प्रतिरोध। अगर मान लीजिए सेल का आंतरिक प्रतिरोध इस बाह्य प्रतिरोध की तुलना में बहुत कम है तो फिर यहाँ पर ये जो दिया गया है आपको R by N plus capital R, ये लगभग किसके बराबर होगा, आर के बराबर होगा, क्योंकि आपको ये बताया जा रहा है कि आर बाई एन जो है वो इस बाह्य प्रतिरोध आर की तुलना में बहुत ही कम है, बहुत ही कम जब भी लगेगा वहां पर हम लोग उसे नगण्य मान के चलते हैं, शून्य मान के चलते हैं। तो यहाँ पर जब आप इसको इस आर में ऐड करेंगे तब भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जैसे कि मान लीजिए कहीं पर शून्य लिखा है, आपको इसमें चार जोड़ना है तो कितना आएगा, चार आएगा। शून्य प्लस are लिखा है, आप जोड़ेंगे तो कितना आएगा, आर आएगा। वही चीज़ है यहाँ पर, इसे आप नगण्य मान के चलेंगे, जब नगण्य संख्या को इसमें जोड़ेंगे तो लगभग उसका मान उसी के बराबर हो जाएगा, इसलिए यहाँ पर ये इतना लिखा गया है। तो अब ध्यान दीजिए, जब यहाँ पर धारा ज्ञात करेंगे तो ये हो जाएगा फिर यहाँ पर आई बराबर देखिए ई बट्टे, यहाँ पर जब आपने इसमें ऐड किया तो इसका मान कितना आ जाएगा, आर। और ई बट्टे आर क्या है आप जानते हैं, एक सेल से प्राप्त धारा, एक सेल से प्राप्त धारा, यहाँ पर ये आपको एक सेल से प्राप्त धारा के बराबर ही धारा मिलेगी, यानी कि जितनी धारा आपको एक सेल से प्राप्त हो रही थी उतनी ही धारा आपको इस संयोजन से प्राप्त होगी। तो ये संयोजन तो फिर लाभप्रद नहीं है, ये संयोजन व्यर्थ है, जब कोई फायदा ही नहीं हुआ इसका। तो आप बता सकते हैं कि यह संयोजन, यह संयोजन लाभप्रद नहीं है, लाभप्रद नहीं है, क्योंकि यहाँ पर ये संयोजन तैयार करने के बाद भी आपको एक ही सेल के बराबर धारा मिल रही है, तो इसका कोई फायदा नहीं है। यहाँ पर कंडीशन क्या बताई गई थी, जो सेल का आंतरिक प्रतिरोध था अगर ये इस बाह्य प्रतिरोध की तुलना में कम होगा तब। अब देखिए यहाँ पर दूसरा केस, यानी कि केस नंबर टू, यहाँ पर आप बता सकते हैं कि यदि N by R is greater than capital R, तो अगर मान लीजिए यहाँ पर, सॉरी यहाँ पर ध्यान दीजिए आर बाई एन है, ये आपका आर बाई एन, तो अगर यहाँ पर इस सेल का आंतरिक प्रतिरोध इस बाह्य प्रतिरोध से अधिक है, यानी कि बहुत ज़्यादा है, तो यहाँ पर ये जो दिया गया है R by N plus R, तो इसका मान लगभग किसके बराबर आएगा, आर बाई एन के बराबर आ जाए, क्योंकि अब की बार ये बाह्य प्रतिरोध कम है, यहाँ पर कम का मतलब नगण्य है, इसे शून्य मान लिया गया है, तो इस स्थिति में ये किसके बराबर हो जाएगा, फिर आर बाई एन के बराबर हो जाएगा। तो अब अगर आप धारा ज्ञात करेंगे तो आई बराबर, देखिए यहाँ पर कितना है ई, इतना हो जाएगा बट्टे, यहाँ पर ध्यान दीजिए R by N plus R, और इसका मान किसके बराबर है, आर बाई एन के, तो ये आ जाएगा आर बाई एन, ये वाला एन पलट के ऊपर जाएगा तो एन गुणे ई बटे आर, इतना आ गया। अब की बार देखिए यहाँ पर, यहाँ पर जो ये आया है एन गुणे ई बटे आर, इसका मतलब एन गुणे एक सेल से प्राप्त धारा, एक सेल से प्राप्त धारा, एक सेल से प्राप्त धारा मतलब ई एक सेल का विद्युत वाहक बल है, आर आंतरिक प्रतिरोध है, तो एन गुणे एक सेल से प्राप्त धारा, ध्यान दीजिए जितने सेल लगाएंगे आप उतने गुना धारा आपको प्राप्त होगी, तो ये संयोजन अब की बार आपका लाभप्रद होगा। तो आप बता सकते हैं कि अतः यह संयोजन लाभप्रद है।
तो ये याद रखिएगा, यानी कि इस संयोजन में आपको यहाँ पर जितने सेल लगाएंगे उतने गुना धारा मिल जाएगी। तो इसका मतलब ये संयोजन जो है आपका यहाँ पर लाभप्रद हो जाएगा। तो ये आप लोग याद रखिएगा, एन गुणे ई बटे आर का मतलब यहाँ पर एन गुणे ई बटे आर का मतलब एक सेल से प्राप्त धारा। तो अब की बार जितने सेल लगाएंगे उतने गुना यहाँ पर धारा मिल जाएगी। ध्यान दीजिए कंडीशन क्या है आपकी बार, आर बाई एन अधिक है, यानी कि जो सेल का कुल आंतरिक प्रतिरोध था अगर वो बाह्य प्रतिरोध से ज़्यादा होगा तो उस स्थिति में यहाँ पर आपका जो संयोजन होगा वो लाभदायक होगा, यानी कि उससे धारा आपको प्रबल मिलेगी। लेकिन अगर आंतरिक प्रतिरोध उस बाह्य प्रतिरोध से कम हुआ तो आपको उतनी ही धारा मिलेगी जितनी एक सेल से मिल रही थी, तो इस स्थिति में आपका संयोजन बेकार होगा। तो ये कंडीशंस यहाँ पर सारी याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट सारी कंडीशन है और बहुत ही सिंपल है। आप एक बार अगर ध्यान से देख लेंगे तो आपको कुछ भी रटने की ज़रूरत नहीं है, सारा कैलकुलेशन है बस, आपको यहाँ पर कुछ भी जो है रटने की ज़रूरत आपको बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी यहाँ पर। अब यहाँ पर आप तीसरा पढ़ेंगे मिश्रित क्रम। तो मिश्रित क्रम में जो है हम लोग यहाँ पर श्रेणी और समांतर इन दोनों का यूज करेंगे। जैसे कि यहाँ पर ध्यान दीजिए, सबसे पहले अगर हम लोग श्रेणी क्रम की बात करें तो श्रेणी क्रम में जो है किस प्रकार से सेलों को संयोजित किया गया था ये आप ध्यान दीजिए। जैसे कि यहाँ पर ध्यान दीजिए, श्रेणी क्रम में सेलों को किस प्रकार से जोड़ा गया था सबसे पहले आपको ये समझना है। मान लीजिए एक सेल आपका यहाँ पर जुड़ा है, इसमें जो हम लोग यहाँ पर सेल को जोड़ देंगे, ये हो जाएगा। इसी क्रम में दूसरा सेल हो जाएगा और फिर यहाँ पर ये तीसरा सेल हो जाएगा। यहाँ पर जो है इसका आंतरिक प्रतिरोध, इस तरीके से यहाँ पर हम लोगों ने श्रेणी क्रम में जो है सेलों को जोड़ा था, ये आपको पहले बताया गया था। मान लीजिए इसका विद्युत वाहक बल ई है, ई और ई। इसके अलावा इसका आंतरिक प्रतिरोध मान लीजिए आर, आर और आर। इस तरीके से अभी हम लोगों ने श्रेणी क्रम के बारे में पढ़ा है। श्रेणी क्रम में जो है हम लोग एक सेल के ध्यान दीजिए, आप लोग जानते हैं ये प्लस होता है, ये माइनस होता है, ये प्लस होता है, ये माइनस होता है, ये प्लस होता है और ये माइनस होता है। तो इसमें हम लोग ऋण वाले सिरे को जो है अगले सेल के धन सिरे से जोड़ते हैं, ये आपको बताया गया है, ये आपका श्रेणी क्रम है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए आपका ये श्रेणी क्रम हो गया।
अब ध्यान दीजिए यहाँ पर जो श्रेणी क्रम है इसी प्रकार के कई अलग अलग श्रेणी आपको तैयार करनी, जैसे कि ध्यान दीजिए ये आपकी एक और यहाँ पर श्रेणी हो जाएगी इस तरीके से। इसी तरीके से ध्यान दीजिए यहाँ पर ये एक श्रेणी और हो गई ये। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सभी श्रेणियाँ जो है आपको दी गई हैं। तो ये जो है कौन सी श्रेणी है, ये आपकी जो है यहाँ पर श्रेणी क्रम में दिया गया है। अब ध्यान दीजिए, अब इन सभी श्रेणी क्रम को हम लोग समांतर क्रम में जोड़ेंगे। समांतर क्रम में जोड़ने के लिए आपको बताया गया है कि इन सभी के धन वाले श्रेणियों को हम लोग एक बिंदु से जोड़ देते हैं, तो वही आपको यहाँ पर करना है। देखिए इनके जो धन वाले सिरे हैं इन्हें हम लोग जो है किसी एक बिंदु से जोड़ने वाले हैं। ये हो जाएगा इस तरीके से। यहाँ पर जो है इन्हें आप जोड़ दीजिए, ये हो गया। तो यहाँ पर देखिए इनके धन सिरों को हम लोगों ने एक बिंदु से संयोजित कर दिया। यही आपको यहाँ पर भी करना है। इधर इनके ऋण वाले जो सिरे हैं उन्हें भी आपको एक ही बिंदु से जोड़ देना है इस तरीके से। ये हो गया। तो यहाँ पर देखिए इन्हें इस प्रकार से हम लोगों ने जोड़ दिया है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए इसमें हम लोग एक परिपथ तैयार कर लेंगे इनसे, ये हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर अब की बार जो है इसमें श्रेणी और समांतर दोनों एक साथ यूज कर लिए गए हैं। यहाँ पर जो है मान लीजिए ये आपका बाह्य प्रतिरोध है कैपिटल आर, यहाँ पर इसमें कुंजी लगी हुई है इस तरीके से। अब की बार ध्यान दीजिए यहाँ पर जो भी धारा आएगी यहाँ से आएगी, इधर से आएगी, और यही धारा मिलकर जो है आपकी इस बाह्य प्रतिरोध में प्रवाहित होगी। इससे आप मान सकते हैं आई से। तो अब ध्यान दीजिए अब किस प्रकार से इसका फिगर तैयार किया गया। सबसे पहले ध्यान दीजिए ये आपकी एक श्रेणी है, यानी कि ये आपका कौन सा क्रम है, श्रेणी क्रम। इसमें आपकी मान लीजिए कितने सेल जुड़े हुए हैं, यहाँ पर आप इसमें मान लीजिए कि एन सेल जोड़े गए हैं। सेलों की संख्या कितनी है, एन। तो यहाँ पर जो है एक पंक्ति में जो है एन सेल आपकी जुड़ी हैं, किस क्रम में, श्रेणी क्रम में। और इस प्रकार के ध्यान दीजिए कितनी पंक्तियां हैं, इन पंक्तियों की संख्या आप मान लीजिए एम।
यानी कि यहाँ पर जो है इस प्रकार की एम पंक्तियाँ बनाई गई हैं। एक श्रेणी में एन सेल जोड़ी गई हैं जो कि श्रेणी क्रम में है और इसके बाद यहाँ पर इस प्रकार की एम जो है समांतर पंक्तियाँ बनाई गई हैं। समांतर के लिए ध्यान दीजिए, इन सभी के सिरों को हम लोगों ने एक बिंदु से कनेक्ट कर दिया है और ऋण वाले सिरों को एक बिंदु से कनेक्ट कर दिया गया। तो ये आपका यहाँ पर समांतर भी हो जाएगा और श्रेणी भी हो जाएगा, ये आप लोग याद रखिएगा। इस तरीके से आपको यहाँ पर इसको तैयार करना है। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए, अगर आप इसमें लिखना चाहें तो ध्यान दीजिए, आप इसमें यहाँ पर बता सकते हैं कि माना, यहाँ पर आप लिखेंगे इसमें कि माना श्रेणी क्रम, माना श्रेणी क्रम की प्रत्येक पंक्ति, प्रत्येक पंक्ति में एन सेल जुड़े हैं, एन सेल जुड़े हैं। ये मान लीजिए यहाँ पर, ये ध्यान दीजिए श्रेणी क्रम है और इसमें कितने सेल जुड़े हैं, एन सेल जुड़े हैं। तो वही लिखा गया कि माना श्रेणी क्रम की प्रत्येक पंक्ति में जो है एन सेल जुड़ी हैं। यहाँ पर आप लिखेंगे एन सेल जुड़ी हैं। और ध्यान दीजिए इस प्रकार की कितनी पंक्तियां हैं, एम पंक्तियां हैं, तो आप बता सकते हैं जुड़ी हैं। इस प्रकार की, इस प्रकार की एम पंक्तियां, इस प्रकार की एम पंक्तियां समांतर क्रम में जुड़ी हैं, समांतर क्रम में जुड़ी हैं। तो ये आप लोग याद रखिएगा। इस प्रकार से आप यहाँ पर इसके बारे में बता सकते हैं कि यहाँ पर श्रेणी क्रम में एन सेल जुड़ी हैं और इस प्रकार की कितनी पंक्तियां बनाई गई हैं, एम पंक्तियां बनाई गई हैं। इसके अलावा आप मान लीजिए कि माना प्रत्येक सेल का विद्युत वाहक बल, प्रत्येक सेल का विद्युत वाहक बल ई तथा आंतरिक प्रतिरोध तथा आंतरिक प्रतिरोध स्मॉल आर है, स्मॉल आर है, इतना आप मान लीजिए। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, सबसे पहले हम लोग एक श्रेणी में जुड़े सभी सेलों का विद्युत वाहक बल ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पर आप लिखेंगे एक श्रेणी या फिर बोलेंगे आप पंक्ति, एक पंक्ति में जुड़े सेलों का कुल विद्युत वाहक बल, सेलों का कुल विद्युत वाहक बल बराबर। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर ये आपकी एक श्रेणी है, यानी कि यहाँ पर ये कौन सी श्रेणी है आपके, यहाँ पर जो पहली पंक्ति दी गई है इसमें कौन सी श्रेणी है आपकी, यहाँ पर श्रेणी क्रम है जो पहले बताया गया था आपको। सबसे पहले ध्यान दीजिए ये वाली, ये आप देख सकते हैं इस प्रकार की एक पंक्ति है आपकी पूरी, और इसमें जो आपका विद्युत वाहक बल हम लोगों ने ज्ञात किया था, ध्यान दीजिए कितना आया था, एन ई आया था, तो वही यहाँ पर भी आएगा। इसमें जो है आपकी एक पंक्ति में जितने भी सेल जुड़े हैं उन सभी का जब आप विद्युत वाहक बल ज्ञात करेंगे तो ये इतना आ जाएगा, यानी कि एन ई। इस प्रकार से आप यहाँ पर इसे बताएंगे। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर यह आ गया, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार की पंक्तियाँ जो है किस क्रम में हैं, ये समांतर क्रम में जुड़ी हैं। तो अब आप यहाँ पर बताएंगे चूंकि पंक्तियाँ चूंकि पंक्तियाँ समांतर क्रम में समांतर क्रम में जुड़ी हैं, इसलिए परिपथ का इसलिए परिपथ का कुल विद्युत वाहक बल कुल विद्युत वाहक बल। अब इसके लिए ध्यान दीजिए आप समांतर वाला, जो अभी आपको समांतर वाला बताया गया था उसको आप देखिए तो आप यहाँ पर ये वाला पॉइंट भी समझ जाएंगे। देखिए यहाँ पर जो समांतर क्रम में जुड़े थे इन सभी का विद्युत वाहक बल कितना था, ई। एक पंक्ति थी ये, इसमें ई था, दूसरे में ई था, तीसरे में ई था। तो जब इसका हम लोगों ने कुल विद्युत वाहक बल ज्ञात किया तब भी कितना आया था, ई ही आया था, क्योंकि ये समांतर क्रम में जुड़ा था। तो उसी प्रकार से अब यहाँ पर भी ध्यान दीजिए, जब यहाँ पर इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर आपको एक पंक्ति का पता है कितना है, एन ई, इसलिए जब कुल विद्युत वाहक बल ज्ञात करेंगे तो इसका मान भी कितना आएगा, एन ई ही आएगा, क्योंकि ये समांतर क्रम में जुड़ी हैं, ये आप लोग याद रखिएगा। तो यहाँ पर आपको कुल विद्युत वाहक बल जो है मिल गया इस परिपथ का। अब यहाँ पर हम लोगों को ज्ञात करना है आंतरिक प्रतिरोध, तो पहले हम लोग एक पंक्ति में जो सेल लगे हैं उनका आंतरिक प्रतिरोध ज्ञात करेंगे। तो अब ध्यान दीजिए आप यहाँ पर बताएंगे सबसे पहले एक पंक्ति एक पंक्ति में लगे सेलों का सेलों का कुल आंतरिक प्रतिरोध कुल आंतरिक प्रतिरोध। अब इसके लिए ध्यान दीजिए, जब आप यहाँ पर एक पंक्ति की बात करेंगे तो ये श्रेणी क्रम है आपका, इसमें ध्यान दीजिए आंतरिक प्रतिरोध जुड़ा है तो इससे आप ज्ञात करेंगे तो R plus R plus R, इसी तरीके से आपको जोड़ना है और कितनी बार, एन टर्म्स, यानी कि आपको यहाँ पर जो है इसे एन बार जो है यहाँ पर जोड़ देना है इस तरीके से। तो इसका मतलब यहाँ पर ये कितना आ जाएगा, एन आर आ जाएगा। अब आपको ये एक पंक्ति का मिल गया है, तो अब आपको यहाँ पर इस पूरे परिपथ का जब ज्ञात करेंगे, ध्यान दीजिए यहाँ पर जो आंतरिक प्रतिरोध मिला है आपको वो एक पंक्ति का मिला है, और इस पंक्ति में इस प्रकार की कितनी पंक्तियां हैं, एम पंक्तियां हैं आपकी। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, अब इसमें आप लिखेंगे कि माना माना एम पंक्तियों, माना एम पंक्तियों का कुल आंतरिक प्रतिरोध, कुल आंतरिक प्रतिरोध आर डैश है। इतना आप मान लीजिए कि यहाँ पर एम पंक्तियों का कुल आंतरिक प्रतिरोध कितना है, आर डैश है। अब ध्यान दीजिए पंक्तियां किस क्रम में है आपकी, समांतर क्रम में है। समांतर क्रम का फार्मूला क्या होता है, वन बाई आर बराबर one by R one plus one by R two plus one by R three. आप लोग जानते हैं प्रतिरोधों को समांतर क्रम में जोड़ा जाता है, तो इस क्रम में हम लोग यहाँ पर फार्मूला यूज करते हैं। ये आपको इसके पहले ही बताया गया, तो यही हम लोग यूज करेंगे। तो ये तो हो गया आपका कुल प्रतिरोध, यानी कि आप लिख सकते हैं यहाँ पर वन बट्टे आर डैश। अब ध्यान दीजिए एक पंक्ति का कितना था, एन आर, ये आपको पता है, तो यहाँ पर हो जाएगा वन बट्टे एन आर। दूसरी पंक्ति का भी कितना होगा, वन बट्टे एन आर। तीसरी का कितना होगा, वन बट्टे एन आर। इस तरीके से आप यहाँ पर लिख सकते हैं वन बट्टे एन आर। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर कितनी पंक्तियां हैं, एम पंक्तियां हैं, एन बार यानी कि इसे एम बार यहाँ पर आपको जोड़ना है, जितनी पंक्तियां होंगी उतनी बार जोड़ना है। एक पंक्ति का आपको प्रतिरोध पता था तो one by R one plus one by R two plus one by R three करके करते जाएंगे, लेकिन सभी पंक्तियों का प्रतिरोध यही आएगा। यही पॉइंट आपको यहाँ पर समझने हैं, क्योंकि आपने एक पंक्ति का ज्ञात किया और सभी पंक्तियां सेम हैं। देखिए एक पंक्ति आपकी ये थी, आपने इसका ज्ञात किया तो एन आर आ गया, आपको ये मिल गया। फिर आप दूसरी का ज्ञात करेंगे तो फिर आपको एन आर मिल जाएगा, तीसरी का आप ज्ञात करेंगे तो फिर एन आर मिल जाएगा। ये आपका आर वन है, ये आपका are to है, ये आपका आर थ्री है। जब आपको सभी मान पता है तो अब आपको केवल यहाँ पर रखना है वन बट्टे आर वन प्लस वन बट्टे are two plus one बट्टे आर थ्री करके इसमें मान रखते जाएंगे। कितनी बार रखना है, एम बार, क्योंकि पंक्तियों की संख्या कितनी है, एम है। अब इससे आप जोड़ दीजिए तो वन बट्टे आर डैश बराबर देखिए कितनी बार जोड़ा जा रहा है, एम बार, तो ये आएगा एम बट्टे एन आर। ये मान वन बाई आर डैश का है। जब यहाँ से आप आर डैश ज्ञात करेंगे तो ये पलट जाएगा, एन आर बटे यहाँ पर आ जाएगा एम। तो ये आपको आंतरिक प्रतिरोध मिला। अब हम लोग कुल प्रतिरोध ज्ञात करेंगे परिपथ का। तो अब आप यहाँ पर लिखेंगे अतः परिपथ का परिपथ का कुल प्रतिरोध, परिपथ का कुल प्रतिरोध, कुल प्रतिरोध ज्ञात करने के लिए आंतरिक प्रतिरोध और प्लस बाह्य प्रतिरोध। आंतरिक प्रतिरोध आपका ये है, यानी कि एन आर बट्टे, यहाँ पर आप लिख सकते हैं एन आर बट्टे में है एम, इतना हो जाएगा और प्लस में हो जाएगा कैपिटल आर। अब आपको यहाँ पर परिपथ का कुल प्रतिरोध पता है, तो अब ध्यान दीजिए आपको यहाँ पर परिपथ का कुल प्रतिरोध पता है, इसके अलावा परिपथ का कुल विद्युत वाहक बल पता है, तो आप धारा ज्ञात कर सकते हैं। तो अब आप यहाँ पर लिखेंगे अतः परिपथ में प्रवाहित धारा, परिपथ में प्रवाहित धारा बराबर मान लीजिए यहाँ पर कुल विद्युत वाहक बल, कुल विद्युत वाहक बल और इसके अलावा बट्टे, बट्टे में हो जाएगा कुल प्रतिरोध, कुल प्रतिरोध इतना आ गया। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर आपको धारा मिल गई। अब धारा ज्ञात करने के लिए यहाँ पर जब आप फार्मूला यूज करेंगे तो ये आएगा आई बराबर कुल विद्युत वाहक बल। ध्यान दीजिए यहाँ पर अभी हम लोगों ने कुल विद्युत वाहक बल जो ज्ञात किया है वो वाला मान आपको यहाँ पर यूज करना है। सबसे पहले हम लोगों ने कुल विद्युत वाहक बल ज्ञात किया था, ये आप ध्यान दीजिए एन ई, ये आपका है कुल विद्युत वाहक बल, और इसके अलावा ये आपका है कुल प्रतिरोध यानी कि एन आर बटे एम प्लस आर. तो ये वाला मान आपको यहाँ पर रखना है। तो कुल विद्युत वाहक बल हो जाएगा एन ई, इसके अलावा बट्टे, बट्टे में यहाँ पर हो जाएगा N R by M plus capital R, इतना ये यहाँ पर आ जाएगा। तो ये जो मान आया है इससे आप चाहे तो यहाँ पर मान लीजिए समीकरण नंबर फर्स्ट, इस तरीके से इतना मान सकते हैं। अब इसमें ध्यान दीजिए आई बराबर एन ई बट्टे, अगर इसका आप लाशा ले लें तो ये आएगा एम, यहाँ पर हो जाएगा एन आर प्लस इसका गुणा इधर हो जाएगा एम आर, इतना आएगा, ये पलट के ऊपर आ जाएगा तो ये हो जाएगा फिर आई बराबर एम एन ई और बट्टे बट्टे में हो जाएगा N R plus M R, ये मान इतना हो जाएगा। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर आप धारा का अधिकतम मान कैसे ज्ञात करेंगे, तो यहाँ पर अब आप लिख सकते हैं धारा यानी कि आई के अधिकतम मान के लिए, अधिकतम मान के लिए ये जो दिया गया है N R plus M R का मान न्यूनतम होना चाहिए, का मान न्यूनतम होना चाहिए। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए क्या बताया गया कि आई यानी कि धारा के अधिकतम मान के लिए जो ये दिया गया है N R plus M R का मान क्या होना चाहिए, न्यूनतम। अब ये पॉइंट आप समझिए ऐसा यहाँ पर क्यों लिखा गया है कि इसका मान जो है न्यूनतम क्यों होना चाहिए। इसको समझने के लिए सबसे पहले ध्यान दीजिए यहाँ पर, जैसे कि मान लीजिए आपको एक समीकरण दिया गया है x बराबर आठ और बट्टे यहाँ पर हम लोग लिख दें y, यहाँ पर क्या लिख दिया गया y। अब देखिए जैसे आपको ये बता दिया जाए कि y बराबर है एक, y बराबर है दो, y बराबर है चार और y बराबर है आठ। आपको y की ये अलग अलग मान पता है। चलिए देखिए x बराबर आठ बट्टे एक, अगर आपने y का ये वाला मान रखा तो x कितना आएगा आठ, अगर आपने y का ये वाला मान रखा तो आठ बट्टे दो, दो से आप भाग करेंगे कितना आएगा चार। X बराबर आठ बट्टे, अगर आपने y का ये वाला मान रखा तो चार दूनी आठ, x बराबर आठ बट्टे, अगर आपने y का ये वाला मान रखा तो कितना आया एक। अब ध्यान दीजिए इसमें क्या हो रहा है, ये y कहाँ पर दिया गया आपको, इसके बट्टे में दिया गया है। अब ध्यान दीजिए जैसे जैसे आप इसका मान बढ़ा रहे हैं y का, देखिए पहले कितना रखा गया था एक, जब आपने पहले यहाँ पर एक रखा तो इसका मान कितना आया था आठ, जब आपने y का मान बढ़ा के दो कर दिया तो इसका मान कितना हो गया चार, जब आपने y का मान बढ़ा के चार कर दिया तो इसका मान कितना आ गया दो, जब आपने y का मान बढ़ा के आठ कर दिया तो इसका मान कितना हो गया एक। ये वाला आपका मान यहाँ पर देखिए बढ़ता जा रहा है, यानी कि जैसे जैसे आप y का मान बढ़ा रहे हैं इस बट्टे वाली संख्या का मान, इसका मान गिरता जा रहा है।
यहाँ पर देखिए आप y का मान पहले एक रखे थे तो आठ आया था, फिर दो रखे तो चार आया था, फिर चार रखे थे तो दो आया था, फिर आठ रखे थे तो एक आया था। यानी कि जैसे जैसे आप बट्टे वाली संख्या का मान बढ़ाओगे, हमेशा किसी भी मान में कोई भी संख्या अगर बट्टे में दी गई है, यानी कि किसी के हर में दी गई है, आप हर वाली संख्या का मान बढ़ाओगे अगर, तो इस संख्या का मान अपने आप कम होने लगेगा। तो यहाँ पर ये संख्या तभी बढ़ सकती है जब इसका मान कम कर दिया। जैसे y का मान आपने कितना रखा था वन, तो इसका मान कितना आया था आठ, सबसे ज़्यादा था। और जब आपने y का मान बढ़ा के रख दिया तो इसका मान सबसे कम हो गया। तो इसका मान जब आप कम करेंगे तभी ये बढ़ सकता है। इसीलिए यहाँ पर ध्यान दीजिए, आई कब अधिकतम होगा, जब इस बटे वाली संख्या का मान हम लोग कम कर दें, तब इस स्थिति में आपका धारा यहाँ पर अधिकतम होगी। यही पॉइंट आपको यहाँ पर इससे समझना था। जो बट्टे में यानी कि जो हर में दिया गया है, जब उसका मान आप कम करेंगे यहाँ पर, तभी धारा का मान अधिकतम होगा। तो यहाँ पर हम लोग इस मान को न्यूनतम करेंगे, यानी कि ये जो लिखा गया है N R plus M R. अब ध्यान दीजिए यहाँ पर कितना है, N R plus M R, ये आपको दिया गया है। इसका मान जो है आपको यहाँ पर क्या करना है, न्यूनतम। न्यूनतम करने के लिए ध्यान दीजिए, इसे आप ऐसा लिख दीजिए, यहाँ पर एन आर है, इससे आप लिख सकते हैं रूट एन आर का होल स्क्वायर। स्क्वायर करेंगे तो यही संख्या आ जाएगी। फिर देखिए प्लस एम आर दिया गया, इसे भी आप ऐसा लिख दीजिए रूट एम आर का होल स्क्वायर। देखिए दोनों के रूट लगा के स्क्वायर लिख दिया गया, वर्क करेंगे तो यही संख्या बन जाएगी। अब इसमें जो है यहाँ पर आप ध्यान दीजिए क्या करेंगे, इसमें जो है two under root N R और into under root M R. देखिए ये संख्या मैंने इसमें घटा दी और यही संख्या इसमें जोड़ दी, अंडर रूट। मैथ में ये किया जा सकता है, कहीं पर भी मान लीजिए आपको दिया गया है पाँच, आप इसमें दो घटा दीजिए और दो जोड़ दीजिए तो इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये आप जानते हैं कट जाएगा। वही यहाँ पर भी किया गया, ये जो दिया गया था इसमें मैंने इतनी संख्या घटा दी और इतनी संख्या यहाँ पर जोड़ दी है। अब ध्यान दीजिए, आप लोगों ने एक फार्मूला पढ़ा होगा यहाँ पर, ए माइनस बी का होल स्क्वायर। फार्मूला क्या होता है, A square plus B square minus two A B. ये फार्मूला आप लोगों ने पढ़ा है, तो वही फार्मूला यहाँ पर बनेगा। देखिए A square plus B square minus two A B, वही सेम चीज़ यहाँ पर दी गई है। तो आप जो है इसको जो है इस रूप में बदल दीजिए, यानी कि ए माइनस बी के होल स्क्वायर के रूप में। चलिए देखिए यहाँ पर अब आप लिखेंगे under root N R minus under root M R का होल स्क्वायर, ये इतना बन जाएगा। और इसके अलावा plus two under root N R into under root M R, ये इतना हो गया। तो अब आप यहाँ पर लिखेंगे इसमें एन आर माइनस, यहाँ पर N R minus M R, के न्यूनतम मान के लिए, न्यूनतम मान के लिए देखिए यहाँ पर ये जो दिया गया था इसका मान न्यूनतम कब होगा, जब यहाँ पर ये जो दिया गया रूट में इसका मान हम लोग शून्य मान लें, यानी कि under root N R minus under root M R का whole square is equal to zero. इसके न्यूनतम मान के लिए ये आपका ज़ीरो होना चाहिए, तभी ये न्यूनतम हो सकता है। जब इसका मान आपका कितना हो जाए ज़ीरो, क्योंकि इसको आपको न्यूनतम बनाना है, तो ये न्यूनतम तभी होगा जब ये, ये वाला मान जो है आपका यहाँ पर क्या हो जाए, ज़ीरो हो जाए। तो अब ध्यान दीजिए स्क्वायर लगा यहाँ पर बराबर में ज़ीरो है, स्क्वायर हटाएंगे तो ये आ जाएगा N R minus root M R बराबर कितना आएगा ज़ीरो। इसको आप दूसरी तरफ ले जाइए तो रूट एन आर बराबर रूट एम आर इतना आ जाएगा। इसका आप वर्ग कर दीजिए, यहाँ पर आप लिख सकते हैं वर्ग करने पर, वर्ग करने पर क्या होगा, अंडर रूट हट जाएगा, ये आ जाएगा आपका एन आर और ये आ जाएगा आपका एम आर। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, जब यहाँ से आप कैपिटल आर अगर ज्ञात करेंगे तो कैपिटल आर बराबर ध्यान दीजिए कितना आएगा, ये एम इसके बट्टे में आ जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा एन बट्टे में आ जाएगा आपका ये वाला एम, और इसके अलावा यहाँ पर कितना हो जाएगा आर, इतना आएगा। तो यहाँ पर ये जो मान आया है आपका, अब इसमें ध्यान दीजिए ये, ये आपका यहाँ पर जो सूत्र आएगा ये बताएगा कि धारा का मान कब अधिकतम होगा। देखिए आर क्या है आपका, आर यहाँ पर आपका बाह्य प्रतिरोध था, आर क्या था, बाह्य प्रतिरोध, और यहाँ पर जो ये दिया गया है N R by M, R आप जानते हैं सेल का आंतरिक प्रतिरोध है। यहाँ पर जब हम लोगों ने सेलों को जोड़ा तो क्या बन गया, बैटरी, यानी कि ये यहाँ पर जो है बैटरी का आंतरिक प्रतिरोध है। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसके न्यूनतम के लिए ये आपकी कंडीशन आई है। ये न्यूनतम कब होगा, जब यहाँ पर इसका मान इस तरह से आएगा। ये आपका बाह्य प्रतिरोध है और ये बैटरी का आंतरिक प्रतिरोध है। तो बाह्य प्रतिरोध किसके बराबर हो गया है, ये बैटरी के कुल आंतरिक प्रतिरोध के बराबर हो गया है। तो यहाँ पर ये न्यूनतम होगा, अगर ये न्यूनतम होगा तो धारा का मान बढ़ जाएगा। तो आप बता सकते हैं यहाँ पर कि धारा का मान अधिकतम तब होगा जब यहाँ पर बैटरी का कुल आंतरिक प्रतिरोध जो है बाह्य प्रतिरोध के बराबर होगा। ये आप लोग याद रखिएगा, ये आपका बाह्य प्रतिरोध है और ये बैटरी यानी कि जो सेलों का संयोजन दिया गया है उसका कुल आंतरिक प्रतिरोध है। तो ये आपका यहाँ पर फार्मूला मिल गया है। इसके अनुसार आप बता सकते हैं कि धारा का मान जो होगा वो अधिकतम होगा। तो आप अगर लिखना चाहें तो आप बता सकते हैं यहाँ पर कि उपर्युक्त आप इसमें लिखेंगे, उपर्युक्त सूत्र या फिर बोल सकते हैं व्याख्या, उपर्युक्त व्याख्या से स्पष्ट है, स्पष्ट है कि मिश्रित संयोजन, स्पष्ट है कि मिश्रित संयोजन, मिश्रित संयोजन में जब बैटरी का कुल आंतरिक प्रतिरोध, जब बैटरी का आंतरिक प्रतिरोध, बैटरी का आंतरिक प्रतिरोध बाह्य प्रतिरोध के, बाह्य प्रतिरोध के बराबर होता है, बाह्य प्रतिरोध के बराबर होता है तो धारा का मान अधिकतम होता है, तो धारा का मान अधिकतम होता है। तो ये आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा कि मिश्रित संयोजन में जब बाह्य प्रतिरोध का मान जो है बैटरी के आंतरिक प्रतिरोध के बराबर हो जाएगा तो उस स्थिति में धारा का मान यहाँ पर आपका अधिकतम होगा। अब ध्यान दीजिए, अभी हम लोगों ने एक फॉर्मूला ज्ञात किया था यहाँ पर, ये समीकरण नंबर एक। अब इस वाले में हम लोग कैपिटल आर का मान जो ज्ञात किए हैं वो वाला मान यहाँ पर आपको इस समीकरण में अब रखना है। चलिए इसके लिए ध्यान दीजिए, अब आपको इसमें मान रखना है। तो यहाँ पर आप बता सकते हैं समीकरण एक से, तो समीकरण एक आपका क्या है, ये ये आपका समीकरण एक है। इसमें ये जो कैपिटल आर दिया गया है इसकी जगह पर आपको मान रखना है, कैपिटल आर की जगह पर कौन सा मान रखना है, ये वाला एन आर बाई एम जो अभी हम लोगों ने ज्ञात किया है, तो वो मान आपको यहाँ पर रखना है, इसकी जगह पर रखना है एन आर बाई एम, इतना आप रखेंगे। तो अब ध्यान दीजिए, ये जब ये मान रख देंगे इसकी जगह पर तो ये जो धारा थी अब ये आपकी अधिकतम हो जाएगी। अधिकतम का मतलब आप बता सकते हैं मैक्सिमम। अब धारा यहाँ पर क्या होगी, अधिकतम होगी। तो देखिए यहाँ पर ये आएगा आपका एन ई बट्टे, अगर आप इसका लासा लेते हैं तो हर बराबर है तो ये जुड़ जाएगा, तो ये आएगा आपका टू एन आर, और ये जो बट्टे वाला एम है ये पलट के ऊपर आ जाएगा ऐसा। तो अब यहाँ पर देखिए इसमें आपका एन से एन जो है ये कट जाएगा, और जब एन से एन आपका यहाँ पर कट जाएगा तो ये आएगा फिर आई मैक्सिमम बराबर एम ई बट्टे टू आर. तो ये यहाँ पर जो है धारा का अधिकतम मान होगा, मिश्रित क्रम में धारा का अधिकतम मान जो है इस प्रकार से आप यहाँ पर ज्ञात कर सकते हैं। तो यहाँ पर धारा का मान अब क्या होगा, अधिकतम होगा, और वो कितना होगा, एम ई बटे टू आर होगा। और इसकी सहायता से आप परिपथ में जो है व्यय अधिकतम शक्ति भी ज्ञात कर सकते हैं। ध्यान दीजिए, अगर आपको शक्ति ज्ञात करनी है तो आप बता सकते हैं, अतः परिपथ में, अतः परिपथ में व्यय अधिकतम शक्ति, व्यय अधिकतम शक्ति, या फिर बोल सकते हैं अधिकतम व्यय शक्ति। यहाँ पर आप ऐसा लिखिए, अधिकतम व्यय शक्ति ये हो जाएगी। तो अधिकतम व्यय शक्ति ज्ञात करने के लिए ध्यान दीजिए, आप यहाँ पर लिख सकते हैं शक्ति यानी कि P, अधिकतम यानी कि मैक्सिमम, तो ये हो जाएगा यहाँ पर आई मैक्सिमम गुणे आर, ये आपका फार्मूला यूज होगा। इसका प्रयोग करके आप यहाँ पर जो है परिपथ में व्यय अधिकतम शक्ति ज्ञात कर सकते हैं। तो यहाँ पर आज के जो आप लोगों ने टॉपिक पढ़ा है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। थोड़ा सा आज का वीडियो आपका लॉन्ग हो गया है क्योंकि यहाँ पर ये तीनों टॉपिक मैंने एक साथ इसलिए बताया ताकि आप सभी को एक साथ समझ में आ जाए। नहीं अगर मैं अलग-अलग बता तो हो सकता है आपको कुछ टॉपिक्स यहाँ पर मिस हो जाते हैं, इसलिए मैंने तीनों यहाँ पर एक साथ कंप्लीट करा दिए हैं ताकि जो है आप सभी को किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो। आपको श्रेणी क्रम भी समझ में आ गया, समांतर क्रम भी समझ में आ गया, मिश्रित क्रम में जो है यहाँ पर श्रेणी और समांतर का योग हुआ है, यानी कि दोनों एक साथ यूज हुए हैं, इसलिए यहाँ पर जो है आपको ये सारे टॉपिक एक साथ क्लियर कराए गए हैं। इसके अलावा आपको ये भी बता दिया गया है यहाँ पर कि एक सेल से जो है आपको प्रबल धारा कभी भी प्राप्त नहीं होती है, इसीलिए यहाँ पर आपको सेलों को जोड़ना पड़ता है ताकि प्रबल धारा प्राप्त की जा सके। और सेलों को जोड़ने के तीन तरीके आपको बताए गए हैं। एक तो आपको बताया गया श्रेणी क्रम, समांतर क्रम और मिश्रित क्रम, और सेलों के संयोजन को क्या बोला जाता है, बैटरी बोला जाता है। तो ये सारे टॉपिक आप लोग अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। इसका पीडीएफ मैं कोशिश करूंगा कि अभी वीडियो के 10 या 15 मिनट बाद जो है आपको प्रोवाइड कर दिया जाए, लेकिन अगर किसी कारण से नहीं हो पाता है तो कल सुबह तक इसका पीडीएफ आपको ज़रूर प्रोवाइड करा दिया जाएगा। धन्यवाद।